हेलो आपको रिलेटिव वालेशन और मर्जर एक्वेशन दोनों टोपिक में डिल करना पड़ता है यह क्या होता है पहले इसको हम समझते हैं जब रिलेटिव वालेशन में हम मल्टिपल कंपनीज को आपस में कंपेर करते हैं उनके मल्टिपल्स निकालते हैं तो वहां पर होता है क्या है कि अलग-अलग कंपनियां अलग-अलग मन्थ में होती हैं मेरा मतलब है हर कंपनी का अलग-अलग येरेंड होता है कुछ कंपनियां हैं जो सेप्टमबर येरेंड से बिलोंग करती हैं और कई बार ऐसा होता है कि company मालो एक ही country से भी हैं तब भी उनके year end अलग-अलग हो सकते हैं लेकिन जब हम comparison करेंगे अपने multiples निकालेंगे तो multiple calculate करने से पहले data को same month में लाना जुरूरी है तो हर company के year end को same month में लाने की जो process है उसे हम calendarization कहते हैं एक example के थ transaction में दो techniques होती है एक trading comps एक transaction comp तो यह trading comps का template आपके सामने है अगर आप देखोगे तो यह आपका output है जिसमें आपके पास अलग-अलग companies है फिर उसके बाद यह सारी companies अलग-अलग sheet पर दी हुई है ठीक है तो जैसे इस apple पर जाते हैं apple company का year end है September ठीक है और Oracle company का जो year end है व या तो आप में वाली company को September में लाओगे या September वाली company को में पे ले जाओगे और हो सकता है बाकी company December में हो तो हो सकता है इन दोनों company को लेके आपको December में जाना पड़े तो बहुत बार मैंने यह देखा है कि ज्यादा तर हमारे clients हैं वो companies को December पर calendarize करते हैं ठीक है तो उसके certain reasons हैं बट अभी उस पाइंट में जाएंगे फिलाल हम calendarization के उपर बात करेंगे क्योंकि यह थोड़ी complicated calculation है तो उसको हमें समझना जरूरी है तो या तो और एकल को आप September में ले क्या हो या फिर Apple को आप में में लेके जाओ ठीक है तो यह जो process है इसे हम calendarization कहते हैं तो अगर particular sheet में मैं क्या calculate करना चाहता हूं मैं यह multiples calculate करने है मुझे आप अगर देख रहे हो यह तो EV by revenue, EV by EBIT, EV by EBITDA, P-E ratio, price to cash flows और भी बहुत सारे multiples होते हैं बट illustration के लिए केवल HR multiple लिए गए हैं इस model के अंदर तो जब मैं data use करूंगा multiple calculate करने के लिए उससे पहले मुझे दो काम कर करने हैं एक तो इसकी currency change करनी है currency इस company की USD है दूसरी company की INR है तीसरी company की GBP है चोथी currency की JPY है तो सभी company को data को same month में लाना भी पड़ता है तो यह currency converter अभी बात नहीं कर रहे हैं हम बात करेंगे पहले इस calendarization की ठीक है यह calendarized data है और इस calendarized data को calculate करने के लिए यह particular formula हमें लगाना होता है तो यह formula बहुत dynamic है कैसे है dynamic जैसे अगर मैं switch में जाके यहां पर यह जो December लिखा है न अगर मैं आपे March कर दूँ तो वो जो data है वो automatically March पे calendarize कर देगा ठीक है और अगर मैं switch में जाके इसको June कर देता हूं तो data automatically June पे calendarize हो जाएगा यह formula कुछ इस तरीके सी चीजों को calculate कर रहा है तो उसको समझने के लिए मैं आपको एक नई sheet पे लेके आता हूं आएधर ठीक है वीडियो थोड़ी लंबी होगी दो पार्ट में डिवाइड नहीं करूंगा अगर आपको कोई problem आए तो दुबारा वीडियो समझ के दुबारा वीडियो देखकर के समझने कोश करें तो मैं डेटा ले लेता हूं कि जैसे मेरे पास एक कंपनी है जिसका ये रेंड है जून कि जून थर्टी ठीक है और इसको मैं कलर कर देता हूं कि ये मैनुवली पंच करते हैं मॉडल के अंदर और यहां पर मैं लगा देता हूं स्विच स्विच क्या होता है हमारे मॉडल का कंट्रोल पार्ट ठीक है मैं चाहता हूं कि जब यहां पर वन लिखा हूं तो यहां पर मुझे जैन दिखाए दे टू लिखा हूं तो फेबरी और टर्ल लिखा हूं तो दिसंबर तो इसको करने के तरीके बहुत सारे हैं आप चूस फं आप इंडेक्स फंक्शन लगा रहा हूं तो इकवल टू इन्टेक्स तो आप देखो कि पहला परामेटर क्या है तो इसको मैंने एरे बना लिया कॉमा इस एरे की कौनशी रू सेकिद्ड पैरामेटर रू नूंबर तो इसके आगे लिखा था ना उस पे क्लिक कर दिया कॉम कौन सा कॉलम कॉलम बन ब्रैकेट क्लोज एंटर अब अगर माली जी मैं आपर 12 लिखता हूं तो यह दिसंबर देगा अगर 6 लिखता हूं तो जून और 3 लिखता हूं तो मार्च तो जो प्रोसेस हम चाहते थे वह यहां पर पॉसिबल हो गई है अब यहां पर क्या लिखेंग कॉल मंत कि सिर्फ देखते चले जाओ समझ भी आ जाएगा बाइद एंड ओफ दी वीडियो इसको मैंने यहां पर कनेक्ट किया कंट्रोल आ तो यह भी कनेक्ट हो गया और यह भी कनेक्ट हो गया ठीक है अब यह एरेंड लिखा है यह लेकिन इसमें मंत कॉन सा है उसके में जा रहा हुं मेरा डेटा होगा उसको में जून पर कलेंड़राइज करूँ थीक है तो सिचुवेशन बन बोलेंगे मैं मतल konkret data जून का है और जून पर ही कैंलेंडरा एप तो मैं आगे जा रहा हूं मतले देटा जुन है मैं इसे कैंलेंड्राइज कर रहा हूं तो यह situation तक देखते रही है equal to if अवे काम करते हैं इस cell को define करते हूं मैं क्या नाम देता हूं इसका नाम करता हूं में Year and यह मेरा Year and और यह वाले cell क्या मेरा call month call underscore month enter यहां पर situation लगा देता हूं कि equal to if अगर year and बराबर है call month के लिए तो सिच्वेशन नमबर बन हो जाएगी वरना चेक करो क्या कोल मंथ ज्यादा है यह या फिर उल्टा डाल दो कि यह एंड कम है कोल मंथ से तो सिच्वेशन टू बरना सिच्वेशन त्री ठीक है तो यह हमने कर लिए आप एक बाद चेक कर लो जैसे मैं आप इस सिक्स करता हू तो सिच्वेशन वन नाइन करता हूं सिच्वेशन टू थ्री करता हूं सिच्वेशन थ्री ठीक है तो मतलब आगे जाना सेकेंड सिच्वेशन है पीछे जाना से थर्ड सिच्वेशन है ठीक है तो चली अब डिसकसिन शुरू करते हैं कि कंपनी ने हमें रिवेन्यू दी है यह 2070 लिख लेता हूं यहां पर यह 100 रुपे 250 500 एंड 650 ऐसी कुछ हमारी revenues हैं तो अब revenue हमारी situation 1 situation 2 situation 3 में क्या होगी वो calculate करने जा रहे हैं यहां पर ठीक है तो अब अगर मैं इसे कैलेंडराइज करता हूं माल लिजे जून पर डेटा कहा है जूलाइ टू जून अगर मैं इस डेटा की बात करूं यह 150 revenue यह कौन सी revenue है यह है जूलाइ 2017 से जून 2018 क्यों क्योंकि मेरा year end जून होता है तो यह डेटा कौन सा है जून 2018 तो यह जूलाइ 17 से जून 2018 का डेटा है तो अगर मैं डेटा जून का है जून पर क्यलेंडराइज कर रहा हूं तो डेटा विल रिमेन से कोई चेंज नहीं होएगा इतनी आपको बात आराम से समझ में आ जाएगी अब जो मैं समझाने जा रहा हूं उसके लिए मुझे कुछ कलर्स की रिकार्वेंट आएगी जैसे मैं इसको सप्टंबर में केलेंडराइज कर रहा हूं ठीक है और केलेंडराइशन की बात आ रही है 2018 की तो देखो क्या होगा एक कोलम को आप मान लेना कि वो एक क्वाटर है ठीक है तो मेरे पास अगर यह 150 वाला डेटा है तो यह कौ कि एटीन डेटा है अब हम इसे केलेंडराइज कर रहे हैं सप्टंबर में तो उसका मतलब क्या हुआ कि हम तीन आप तीन महीने आगे जाने की बात कर रहे हैं तो यह डेटा आप यहां पर आओने की बात होएगी समझे ना इसको ध्यान से कि यह दिए तो हम इसे कहा रहे हैं कि सप्टंबर में केलेंडराइज करो मतलब इस कंपनी का जो Значит है वह जूर नहिं सप्टंबर करो तो मतलब यह सब्टम्बर 18 करो तो सब्टम्बर 18 का मतलब यह वना कि यह 9 महिने उठाओ और इसके 3 महिने जोड़ दो समझे इस बात को पहले अभी डेटा है जुलाई 17 से जून 18 अब बात हो रही है कि सब्टम्बर में लेके जाओ तीन महिने अगर लेके जाओ तो इसकी बात यही है ना कि इसके 3 महिने छोड़ दो यह पहले वाले और यह 9 महिने रखो और यह 3 महिने जोड़ दो यही तो बात ही देखो इसके 9 महिने रखेंगे अगले 3 महिने जोड़ेंगे तभी तो मेरे 12 महिने होगे तो इसका मतलब है कि अब इसके 9 महिने और इसके 3 महिने उठाओ तो उस calculation के लिए में क्या करने वाला हूं बड़े ध्यान से जमलना ये पूरा data divided by 12 कितना हो गया एक महिने का data into 9 कितना हो गया नो महिने का data plus अगले साल का data divided by 3 divided by 12 into 3 तीन महिने का data ठीक है तो यह जो डेटा आया है 175 यह कौन सा डेटा आया है यह डेटा आपका आया है अक्टूबर 2017 से सप्टेंबर 2018 यह जो डेटा यह कौन सा है यह अक्टूबर 17 ऑक्टूबर ऑक्टूबर 17 से सप्टेंबर 18 यह सब कई बार समझने में आपको परिशानी हो सकती है बट वीडियो दो बार तीन बार देखलो समझ में आ जाएगा ठीक है तो यह पूरे तीन साल की कैलकुलेशन कंट्रोल आर करने से आ जाएगी तो अब जब मैं कैलेंडराइज करूंगा मतलब मल्टिप होगा वह एंटरप्राइज वैज्ट्र दिवाइडबाई यह वाली होगी कि अगर कम्पणी को सब्टमबर में क्लेख्या गया तो इतनी बात क्लिंश कि अब काम करके देखते हैं मैं इस बार इसको है जुलाई में कालेंड्राइब करता है किस में कर रहाए姜 जुलाई में तो अब क्या करना है ध्यान से समझना मेरी बात को कि अब मेरा डेटा कहाँ का है मेरा डेटा करेंट में इस डेटा ही बात करा हूँ मैं 150 की यह डेटा जो मेरा है 150 यह वाला ओरिजिनल डेटा यह डेटा मेरा है September सब्सक्राइब जुलाइब 17 से अब एक काम करते हैं इस बार ना बारा महिने ले लिता हूं मैं 12 12 महिने का डेटा मैंने ले लिया यह मेरा है जून तक का जून अठारा ठीक है अब बात विए कि जुलाइब में कैलेंडराइज करो तो मतलब एक महिन आगे जाओ जून तक का तो है जुलाइब करना है ठीक है जूलाइब 18 तो इसका मतलब यह वना कि इसके तो ग्यारा मेहने ले लो और एक महिन मैं इसके लेलो और एक महिना आगे का जोड़ दो आपके कैलेंडराइज डेटा आएगा तो यह कौन सा है कि ऑगस्त कि 17 से जुलाई 18 यह मेरा कैलेंडराइज डेटा है तो इसके लिए मुझे इस फॉर्मले में क्या चेंज करना पड़ेगा ध्यान से देखना एफटू किया इसको इंटू 11 क्योंकि करेंट येर के मुझे ग्यारा महिने रखने और अगले साल का मुझे सिर्फ एक महिना लेना है में कैलेंडराइज तो क्या मतलब हुआ कि मैं पांच महीन आगे जा रहा हुआ है ठीक है यह मैं गया नॉम्बर है एटीन तो इसका मतलब क्या हुआ कि यह पांच महीने इसके छोड़ दो कि देखवा भी समझ में आएगा यानिकि यहां से स्टार्ट करो कि देसंबर कि नॉम्बर एटीन क्या मतलब हुआ मैं हूँ मेरा जो डेटा है वह जुलाई टू जून है मैं नॉम्बर पे लेके जा रहा हूं पांच महीने आगे जा रहा हूं तो करेंट कोलम में साथ रखो अगले कोलम के पांच जोड़ दो ठीक है तो क्या कैलकुलेशन करेंगे यह है साथ क्योंकि पांच अगले कोलम से उठाने है तो अगले कोलम से पांच यह लोगी अब बात ही है कि सर कि यहां पर मैं कुछ भी लिखूं कि कुछ भी लिखूं मतलग साथ आठ नो दस ग्यारा और बारा जुलाई अगस सप्टमबर ऑक्टूबर नॉमबर दिसंबर हम मै है आप कुछ भी लुगूं आपने आप आनी चाहिए यहां तो मैंने क्या किया कभी अगले पांच कोलम जोड़ दिया कभी अगले कोलम जोड़ दिया ऐसे कर रहा हूं मैंनोली समझाने के लिए बट इस चीज़ को फंक्शन के थुरू बनाना है ठीक है कि ऑटोमेटिकली क करने के लिए देखे क्या करें अभी हम कि देखो कि इस बात को समझना पड़ेगा कि यहां पर यह 7 आया कैसे है मेरा देटा था जुलाई से जून मैंने नवंबर में केलेंडराइज किया तो पांच महीने आगे गया तो जितने महीने में आगे गया ना उतने महीने करंट में से काट दो तो करंट कोलम में कितने महीने होते हैं है कैसे रखेंगे 12 तो हमारे पास मन्थ हैं इस कॉल्म में मैं माइणस कितने करने जितने मन्थ आगे जा रहे हो तो उसके लिए क्या करेंगे ब्रेक्ट स्टार्ट हम गयारा पे जा रहे हैं माइणस हम 6 पर है एक ब्रेकट लुच दो ब्रेकट क्लोश। ठीक है तो 11-6 कितना बन जाएगा ये 5 बनेगा तो 12 में से 5 कम होएंगे तो 7 बन जाएगा यही तो हमें चाहिए दा अब यह लास्ट में 5 कैसे आएगा हम जितने महीने हम आगे जा रहे हैं उतना यहां बे कर दो तो 11 पे हम जा रहे हैं माइनस 6 पर हम हैं ब्रैकेट क्लोज एंटर कंट्रोल आर ठीक है अब एक बार यह जो कैलकुलेशन आ रही हैं इनको टेस्ट करेंगे कि सही आ रही है कि नहीं तो उसके लिए मैंने क्या किया यहां पर 10 कर दिया 10 कर दिया ठीक है तो हम जून पर हैं और अक्टूबर में जा रहे हैं तो चार महीने आगे जा रहे हैं तो करंट कोलम के हम 8 रख लेंगे ठीक है कैसे करेंगे देखो इक्वल टू डिस डिवैड़ वर्टल इंटू 8 प्लस अगला डिवैड़ वर्टल इंटू 4 यह देखिए बैल्यूज मैच हो रही है प्रॉपर म दा रिवैड़ वर्टल इंटू हम जून पर हैं सप्टमबर में जा रहे हैं तो तीन महीने आगे जा रहे हैं तो करंट में कितने रखेंगे 9 पलस अधिस डिवैड़ वर्टल इंटू 3 सब्सक्क्राइव जो डेटा है यह देखो यह प्रॉपर मैच हो रहा है इसका मतलब ये है कि second situation में जो हमारी revenue है वो perfect आ रही है कोई दिक्कत नहीं है अब बात आती है जी situation number three के situation number three में क्या करेंगे data हमारा है जून का और हम जाएंगे मानली जीए March में तो उसके लिए क्या करना है है देखिए हम है June पे aussi July to June हमारा data है हम September हमारे मार्च में तो 3 मेनैं पीछे आ रहें तो current के क्या करेंगे नाइन रखेंगे डिवैड़ वार्ट्रियु इन टू तरी ये यह कैलेंडराइशन हो गया यह सिचुएशन नमबर 3 हो गया तो अब एक काम करके देखो मानली जह मैं इसको कैलेंडराइश करता हूं फैब में ठीक है तो फैब में सिचुएशन नमबर 3 है कैल कैलकुलेशन यहां पर रखेंगे तो डेटा हमारा है जुलाई से जून तक हम यहां वारे हैं February में तो मतलब 4 महिने पीछे आ रहे हैं तो उसका मतलब है कि हमें यहां पर आठ रखने पड़ेंगे और पीछे वाले कॉलम के चार जोडने पड़ेंगे ठीक है Ctrl R अब बात यह आते हैं कि सिचको Automatic करो तो आटोमेटिक करने के लिए क्या करेंगे देखो यह आपर आठ बनाना कैसे करेंगे 12 हमारे थे माइनस क्या जितने महीने हम पीछे जा रहे हैं उतने करंट में से काट लो अब हम जून पर हैं तो हम चार महीने पीछे आ रहे हैं तो करंट के 8 रखेंगे मतलब 12 माइनस 4 करे ब्रैकेट स्टार्ट हम छे पर हैं माइनस हम दो पर जा रहे हैं तो छे माइनस दो क्या होएगा चार ठीक है तो बारा में से चार माइनस होएगे तो आठ आए जाएगा अब बात आती है लास्ट में चार कैसे लाओगे ये भी बड़ा असान है कि ब्रैकेट स्टार्ट 6-2 यह कैसे आया हम लोग 6 पर हैं और 2 पर जा रहे हैं हम लोग जून पर हैं और February में जा रहे हैं Ctrl-R तो यह तो चलो ठीक है अब इसको देखना है कि आटमेटिक सही हुआ है के नहीं हुआ है तो मैं काम करता हूं इसको इस बार में पर कैलेंडराइज करता हूं तो यह कैलकुलेशन जो आ रही है इसे चेक करना है कि सही आ रही है के नहीं आ रही है तो क्या करेंगे इक्वल टू इस डिवाइड बाई 12 इंटू कितना हमारा डेटा है जुलाई टू जून हम लोग में पर आ रहें मतलब एक महिना पीछे तो करेंट के हम क्या करेंगे 11 परफेक्ट आ रही है अब एक और सिच्वेशन लेकर देख लेते हैं चलो अब हम चलते हैं माल लिए जन्वरी पर ठीक है तो जन्वरी में यह डेटा क्या है सही है कि नहीं हो चेक करना है तो इक्वल टू डिस डिवाइड बाटल इंटू कितना हम लोग जुलाई टू हुआ पीछे जा रहे हैं ठीक है तो करन्ट के क्यतने रखेंगे हम साथ क्यों कि टोटल 12 होते हैं पीछे आ रहे हैं तो करन्ट के साथ रख लिए और पीछे वाले के पांच जोट दिए तो यह देखें यह डेटा भी बिलकुल परफेक्ट आ रहा है तो इस तरीके से हमारी तीनों situation में ये अलग-लग revenue होंगी ठीक है अब एक काम और करते हैं बस इसके बाद मैं आपको पूरा calendarization का formula लगा दूँगा क्योंकि अभी तक मैं सिर्फ आपको concept समझा रहा हूँ माल लीजिए हमारे company का year end है March और अब मैं उसे September calendarize कर रहा हूँ तो क्या यह situation to perfect calculation दे रही है यह चेक करना है कैसे करेंगे देखो equal to this divided by 12 into कितना हमारा data है April to March वह year end March हो गया अब April to March है September में जा रहे हैं मतलब 6 महीने आगे जा रहे हैं तो 6 महीने करेंट के रखो plus this divided by 12 into 6 6 महीन आगे के जोड़ दो यह देखे situation 2 से match करना है इस से match करो बिल्कुल perfect है इस तरीके से हमारा केलेंडराइशन बिल्कुल perfect काम कर रहा है situation 2 में situation 3 में और देख लेते हैं चलिए अब एक काम करते हैं इसको बन पर ले आते हैं अब केलेंडराइशन हमारा जैन्वरी में हो रहा है और कंपनी का year end March है तो इसको कैसे किया जाएगा कि equal to this divided by 12 into 10 वहीं डेटा कहां है एपरेल टू मार्च दो मेने पीछा है जैन्वरी में है तो current के 10 रखेंगे और पीछे वाले के डिवेड़ेट वाटेल इंटू 2 दो जोड लेंगे यह देखिए बिल्कुल perfect answer आ गया है ठीक है तो situation 3 हमारी proper match हो गई है इसको में delete कर रहा हूं अब हमारी जो EV by revenue निकालेंग के EV by EBIT, EV by EBITDA, EV by cash flow या price to EPS हमें हर item को calendarize करना पड़ेगा यहां पे तो क्या वल क्या revenue को calendarize करके दिखाया मैंने calendarization हर item का होगा तो EV by revenue निकालने के लिए आपके पास proper revenue कौनसी होगी अब ऐसा तो कर नहीं सकते ना कि यह तीन तीन जगों पर आप अपनी revenue रखें तो फिर तीन तीन जगों पर आपको EBIT तीन जगों पर EBITDA 3 पर cash flow ऐसे रखना पड़ेगा कितना बड़ा model हो जाएगा यह स समझेंगे कैसे डालेंगे देखो equal to there's a function called choose तो पहला parameter क्या है index number index number has to be numerical value तो वो मैंने इस cell को बनाया इसको मैंने lock कर दिया अगर यह situation 1 है तो यह मेरी revenue होगी अगर यह situation 2 है तो यह मेरी revenue होगी अगर यह situation 3 है index number 3 है तो यह value 3 यानि कि revenue 3 मेरी revenue होगी यह answer है अब समझो अगर मैं यहाँ पर March कर देता हूँ तो situation 1 के साब से data perfect आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है अगर मैं इसको जून कर देता हूँ तो situation 2 यानि कि यही वाली value to be performed within this particular formula तो कैसे करेंगे उसे समझिए दिस दा लास्ट अभी वासे एक मिनिट में video complete हो जाएगी copy किया इसको मैंने आप देखो यह जो d12 है d12 के अंदर जो formula लगा हूँ है उसे मैंने copy करके यहाँ d12 की जगया पर paste कर दिया तो d12 का use खतम देखते जाएंगे अब मैंने इस पूरे function को copy किया और यहाँ पे आया d14 का formula copy करके लाया हूँ मैं तो d14 को delete करके d14 के formula को यहाँ पे डाल देता हूँ तो d14 का use खतम हो गया देखते रहेंगे समझ आएगा आपको f2 किया shift home copy यह situation 3 को copy कर लिया है अब situation 3 जो यहाँ पर है न d16 उसे अटाया और इसके formula को यहाँ पे पेस्ट कर दिया control r अब एक बाग बताओ इनकी क्या जरूत में delete करो क्योंकि सारी calculation हमने कहां डाल दी एक ही formula के अंदर डाल दी सारी calculation हमने इसी के अंदर डाल दी यह अपने आप अंदर calculate करेगा अगर situation 1 होगी तो value 1 answer है अगर situation 2 होगी तो value 2 यहां से लेकर के यहां तक है यह calculation आ जाएगी अगर situation 3 होगी तो यह calculation यहां से आता यह calculate हो जाएगी इस तरीके से यह हमारी जो revenue आई यह calendarized revenue आ गई चेक करना चाहो तो कर सकते हो किसी भी लेवल पर जाके जैसे मैं अपना year end बना लेता हूं September September मेरा year end है और मैं इस सब्टम्बर में सब्टम्बर में ही calendarize कर रहा हूं कर दोंगा तो यह देखो सही situation आ रही है बिल्कुल के इस डिवैडवर्टल इन्टू 9 प्लास इस डिवैडवर्टल इन्टू 3 यह देखें मैच हो गया ठीक है situation 3 के एसाब से अगर मैं इसको जून पर कैलेंडराइज करूंगा तो इकवल तो इस डिवैडवर्टल इन्टू 9 प्लस इस डिवैडवर्टल इन्टू 3 यह देखें परफेक्ट मैच हो रहा है तो इसी के साथ अब आप एक और अपने मॉडल पर आ जाओ तो जितनी भी sheets हैं हर sheet को पर हर sheet के ओपर यह formula लगा हुआ है यह देखो revenue calendarize हो रही है EBIT calendarize हो रहा है EBITDA हो रहा है EPS हो रहा है सब कुछ calendarize होकर क्या आएगा और यह formula हर sheet sheet पर लगा हुआ किसी भी sheet पर चले जाना क्योंकि अगर यह calendration लगाएंगे नहीं तो आपकी अलग-अलग company अलग-अलग एरेंड में होंगी तो जो denominator है सबका अलग लोग होगा enterprise value तो latest है लेकिन जो सबकी अलग-अलग time period किये किसी का डेटा जून तक का है किसी का सेप्टमबर का है किसी का दिसंबर तक का है तो सबकी revenue सबका EBIT सबका cash flow एक मन्त में लाना जरूर ही है और इस process को ही हम क्या कहते है calendarization अब यह जो calendarization है आपका relative valuation में भी आया यह आपका margin equation में भी आया और यह आपका और दूसरी situation में भी आएगा तो यह वीडियो इतना ही इस वीडियो को दो बार देखेंगे समझ आएगा बट उसको excel में एक बार करके जरूर देखेंगे लेना thank you very much